हालो फ्रेंग्स, आज हम Adopt PageMaker 7.0 में Page Basic सीखेंगे सबसे पहले आपको यहां पे ग्रे कलर का background दिया है हमें नया page लेना रहेगा, file menu पे click कीचे new option पे click कीचे यहां पे आपके सामने document setup का एक dialogue box खुलेगा जिसमें आपको सबसे पहले दिया हुआ है page size पेज के different different sizes आपको दिया है, आप scroll करके, आप down move करके आप सारे sizes देख सकते हो हम यहां से जैसे common size A4 select कर रहे है उसके बाद page dimension दिया है, automatically seted है, tall page के लिए अगर हम wide पे click करेंगे तो wide page का dimension change हो जाएगा यह orientation है, orientation यानि tall यानि vertical page, wide यानि horizontal page फिर options दिये हुए है, हम double side page set कर रहे है तो double side पे right click का mark रखिए है उसके बाद है pages, जिसे number of page 1 दिया है अगर मुझे 4 add करना है तो मैं 4 लिख दूँगी margins दिये है, automatically seted है, आपको change करना है तो कर सकते हो resolution 300 dp दिया हुआ है, ok दिशे यहां पे आपका page आ जाएगा आप देख सकते हो, यहां पे आपको pages दिये हुए है left bottom में, हमने 4 page add किये तो 4 दिखा रहे है और यहां पे हमने double side select किया था तो double side page दिखा रहे है, अगर हमने single side कर रहे है तो file menu में, document setup option में जाके double side से click हटा देंगी, ok दीजे झाल